और आप लोग देख रहे हैं TECHNICAL MASTER MSD। तो आज मैं आपको बताऊंगा, अगर आप लोग Redmi Note 9 Pro use कर रहे हैं और आपका एक अपडेट आया है miui का 13 का, ठीक है, miui 13 का अपडेट आया है, तो यहाँ पे आपका अपडेट पूरी तरह से कंप्लीट नहीं हो रहा है। आपका 13% या 16% होने के बाद आपका जो अपडेट है पूरी तरह से बंद हो जाता है, ठीक है। तो इसका सोल्यूशन मैं यहाँ पे बता दूंगा, क्योंकि मैं Redmi Note 9 Pro use करता हूँ और मेरे साथ भी ऐसा ही प्रॉब्लम हुआ था। तो आपको किस तरह से इसको फिक्स करना है आप लोग देख लीजिएगा और वीडियो को स्किप मत करना, क्योंकि आपको स्किप करेंगे तो आपको थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है। तो सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले आपको सेटिंग पर आ जाना है। उसके बाद इसको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे ऐप वाला जो ऑप्शन आ रहा है ऐप पे ऊपर आपको क्लिक करना है, ऐप पे ऊपर, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपके सामने इस तरह के ऑप्शन आएंगे और यहाँ पे आपको क्या करना है, मैनेज ऐप के ऊपर आपको क्लिक करना है, ठीक है। मैनेज ऐप के ऊपर जब क्लिक कर लेंगे तो यहाँ पे सर्च वाले बटन पर आपको क्लिक करना है और सर्च करना है डाउनलोड, ठीक है। ये दोनों सॉफ्टवेयर अपडेट है, तो यहाँ पे डाउनलोड वाले ऑप्शन पर आपको सॉफ्टवेयर अपडेट होता है, ठीक है, वहाँ पे कार्ड हो जाता है। तो इसके कारण आपको पह-, पहले क्या करना है, दोनों का क्लियर कैच करना है। तो इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, नीचे की तरफ यहाँ पे क्लियर डाटा और यहाँ पे क्लियर ऑल डाटा करना है फास्ट को। उसके बाद दोनों सेकंड ऑप्शन, तो यहाँ पर क्लिक करना है, उसके बाद क्लियर डाटा पर क्लिक करना है और इसका क्लियर ऑल डाटा कर देना है, ठीक है। उसके बाद बाद आपको क्या करना है, उसके बाद यहाँ पे फिर से आपको सर्च करना है और लिखना है सिस्टम लॉन्चर, ठीक है। ये ले यू एन ऑटोमेटिकली यहाँ पे आ जाएंगे सिस्टम लॉन्चर। तो इस ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक करना है और क्लियर डाटा और क्लियर ऑल डाटा करके आपको यहाँ पे ओके कर देना है, ठीक है। सिस्टम लॉन्चर जब आप लोग यहाँ पे क्लियर ऑल डाटा कर देंगे तो आपका यहाँ पे पूरा प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है। तो फिर से आपको यहाँ पे बैक आ जाना है यहाँ पे, और यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं ऊपर की तरफ राइट कॉर्नर में 3 डॉट का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है और रीसेट ऐप परफॉर्मेंस ये ऑप्शन पर ऊपर क्लिक करके यहाँ पे रीसेट ऐप करना है, हो गया। उसके बाद यहाँ पे डिफ़ॉल्ट ऐप पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे रीसेट टू डिफ़ॉल्ट कर देना है। यहाँ पे आपको कुछ भी परेशानी मत लेना, यहाँ पे कुछ भी आपका डिलीट नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पे रीसेट टू डिफ़ॉल्ट कर देना है, ठीक है। करने के बाद आपको और एक, आ, आपको फाइल मैनेजर को ओपन करना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे डाउनलोड वाले ऑप्शन पर आ जाना है, ठीक है। और यहाँ पे सबसे ऊपर आपको डाउनलोड रोम वाला एक ऑप्शन आएंगे, यहाँ पे आपको सिलेक्ट करके इस ऑप्शन को आपको डिलीट कर देना है, ठीक है। यहाँ पे आप लोग रोम वाले ऑप्शन को आप लोग डिलीट कर देना है। और डिलीट करने के बाद आपको 2 या 1 घंटे के पर आपको ऑटोमेटिकली आपका जो अपडेट का लोगो यहाँ पे नीचे की तरफ आ जाएंगे। अदरवाइज़ आप लोग यहाँ पे अबाउट पर जाके आप यहाँ पे क्लिक करके आप लोग चेक, अ, फॉर अपडेट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे अपडेट कर लेंगे, तो आपका पूरी तरह से के आपका जो अपडेट है कंप्लीट हो जाएंगे, ठीक है। तो I hope आपको वीडियो को पसंद आए, और वीडियो को पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। And thanks for watching this video.